हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? तो ये फिर से vlog स्टार्ट हो रहा है कुछ इस तरह से। और हम लोग ये कुछ दिन पहले की वीडियो है जब हम लोग वेजिटेबल लाने के लिए गए थे। और ये देखिए Bahrain का वेजिटेबल मार्केट आप लोग ने पहले भी देखा है। तो मैं फिर से गई थी वेजिटेबल लेने, तो मैं सोची थोड़ा और वीडियो बना लेती हूँ वेजिटेबल मार्केट का। और ये यहाँ पे स्पेशली सिर्फ वेजिटेबल मार्केट की गली है Bahrain में, जो कि फ्रेश फ्रेश और बहुत सारे वैरायटी मिल जाती है वेजिटेबल में।
और ये देखिए फिर से बैठ गई हैं फ्लफ़ी मैडम विंडो पर। इनको तो बाहर जाना बिल्कुल पसंद नहीं है। अगर सामने कोई आ जाए अनजान आदमी जिसको ये फ्लफ़ी जानती नहीं है, और भी प्रॉब्लम है, बट इनको छुप छुप कर सब कुछ देखना बहुत अच्छा लगता है। और अपने आप को एकदम ख्याल रखते हुए छुप छुप के देखती हैं, कोई ख़तरा तो नहीं है, सब कुछ ठीक तो है, बट आउटसाइड भी देखना है, नज़ारा इनको देखना है बाहर का कैसा है। और ये बड़े आराम से मेरे बेडरूम में आकर ये छुप छुप कर इस तरह से देखिए पिलो पे किस तरह से बैठकर ये मैडम देख रही है। और माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही थी। ये देखिए ये व्यू है आउटसाइड का जो फ्लफ़ी देख रही है। तो मैं सोची क्यों ना इसका वीडियो बनाया जाए फिर से, क्योंकि बहुत माशाल्लाह क्यूट लग रही थी। ये देखिए कितना प्यारी लग रही है। और इसकी आइज़ देखिए जिस तरह से जैसे ही एकदम आउटसाइड का जो रोशनी आती है ना तो इसके आइज़ पर, तो ये किस तरह से इसका आईज <laughs> चेंज हो, हो जाता है और बहुत ही प्यारी लगती है, एकदम ख़तरनाक इसका आइज़ लग रहा है देखिए। और जैसे ये आ, जैसे डार्क शेडो में आएगी तो इसका फिर वो आइज़ नॉर्मल हो जाता है। और माशाल्लाह इतनी प्यारी लग रही थी। और मैं इसे बोल रही हूँ कि तुमको बस यहीं बैठ कर देखना है। ये देखिए कितना बड़े आराम से एक बच्चे की तरह बैठ कर ये आउटसाइड का नज़ारा ले रही है। ना क्यूट और फ्लफ़ी मैडम किस तरह से ये बैठकर मैडम व्यूज़ देख रही हैं आउटसाइड का।
जैसे ही आयशा स्कूल से आती है फ्लफ़ी बहुत ज़्यादा मिस करती है, तो चली आती है आयशा।
और हम लोग फिर निकल पड़े हैं। इवनिंग का टाइम, ये फ्राइडे का डे है, तो हम लोग निकल पड़े हैं Park के लिए। ये तो पास में ही, एकदम पास में है। ये वाला जो Park आप लोग देख रहे हैं, ये छोटा सा Park है जिसमें फुटबॉल आ, फुटबॉल जो गेम होता है वो है इधर। एंड कुछ बच्चों लोगों के लिए खेलने के लिए है, बहुत बड़ा नहीं है, छोटा सा मीडियम सा ये है। एंड काफ़ी भी प्यारा है Park. एंड इसके बाद हम लोग रोड क्रॉस करके उस पर जाएंगे जो कि बहुत सा बहुत बड़ा Park है, जो आप लोग ने देखा है मॉर्निंग वॉक वाला, जहाँ पे हम लोग ने मॉर्निंग वॉक किया था, वो वाला वीडियो आपने देखा होगा। तो उसी Park में हम लोग जा रहे हैं और सनसेट का टाइम था और वो सनसेट भी हो रहा है। और ये देखिए माशाल्लाह इवनिंग के टाइम में कितना प्यारा व्यू है। और सबसे अच्छी बात है कि
और सनसेट देखो कितना प्यारा लग रहा है। हाँ
सनसेट भी हो रहा था, तो उस टाइम हम लोग पहुंच गए थे वॉक करके, जो कि बहुत मज़ा आ रहा था। और बच्चे पहली बार जा रहे थे इस Park में, क्योंकि हम लोग ही आए थे, मैं और मेरे हस्बैंड आए थे ना मॉर्निंग वॉक करते करने के लिए। तो हम लोग ऑलरेडी आ चुके हैं इस Park में, बट बच्चे नहीं आ पाए थे। तो मैं सोची कि चलो इवनिंग में चलते हैं, थोड़ा रिफ़्रेश हो जाएंगे और मज़ा आ जाएगा, एंजॉय करेंगे इवनिंग में, और बच्चे खेल लेंगे Park में। तो ये सोचकर हम लोग आ गए थे। हस्बैंड चले गए थे फिशिंग करने और मैं और मेरे वेदर इतना अच्छा हो गया था कि मज़ा आ रहा था। और वॉक करके गए, बहुत अच्छा लगा और मज़ा आ गया था। हम लोग काफ़ी एंजॉय किए। इवनिंग का टाइम था और वेदर बहुत अच्छा था, बच्चे भी काफ़ी एंजॉय किए। और फ्राइडे का डे था तो इसलिए आ, कुछ आ, मतलब लोग भी थे अच्छा खासा Park में और मज़ा आ रहा था। One side road and other side view, sea view and sunset. देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और काफ़ी जेट सी जो होता है, जो लोग चलाते हैं पानी में, तो वो चल रहा था, बोट चल रहे थे। ये सारा व्यूज़ काफ़ी अच्छा लग रहा था, मज़ा आ रहा था वॉक करके यूँ चलते हुए Park में जाना। एंड देखिए चारों तरफ व्यू कितना प्यारा लग रहा है माशाल्लाह। और आयशा अपना ये आ, कुछ खाने का वो ले ली थी, वो अपना आ, ये आइस ट्यूब इसको बोलते हैं, जो आयशा खा रही है, तो वो अपना खाते हुए एंजॉय करते हुए चल रही हैं Park में। और काफ़ी वो एक्साइटेड थी कि मम्मा चलो, मैं बोली ये देखो तुम्हारी फ्रेंड है, इसका पिक्चर था। तो मैंने बोला आयशा को ये देखो तुम्हारी फ्रेंड का पिक्चर है क्या। तो आयशा काफ़ी एंजॉय कर रही थी, हंस रही थी। और इसके बाद हम लोग इसी इधर से हम लोग नीचे जाएंगे एंड इसके बाद और ये Park आएगा। ये काफ़ी बड़ा है वॉकिंग करने के लिए स्पेशली, एंड बच्चों लोगों को खेलने के लिए भी काफ़ी अच्छा है। और बाकी ये बोट्स वोट्स चलते हैं वो अलग है।
ये इस तरह से व्यू है।
और यहाँ से स्टार्ट हो जाता है बच्चों लोगों का play area and walking distance, sorry walking area. और ये मस्जिद है जो सामने है ना, इसमें मस्जिद भी है। और यहाँ पे See view के साथ ये वॉकिंग एरिया एंड बच्चों लोगों का Park बहुत प्यारा लग रहा था। और यहाँ पे Park के साथ या ये See view काफ़ी मिलेंगे, क्योंकि ऑलरेडी ये Bahrain एक आइलैंड है, तो ऑफ कोर्स चारों तरफ पानी ही पानी है, तो इसलिए ज़्यादातर Bahrain में See view काफ़ी मिलते हैं देखने को, तो और भी प्यारा लगता है। और माशाल्लाह देखिए सनसेट काफ़ी अच्छा लग रहा था ये पानी के साथ और ये सनसेट, कुछ See view का ऐसा व्यू था और मज़ा आ रहा था ये Park में। और काफ़ी अच्छा लगता है Park के साथ साथ अगर See view हो तो, तो मज़ा आ जाता है और काफ़ी आदमी एंजॉय कर लेता है। और इसके बाद हम लोग ने देखा, ये देखिए बोट्स चल रहे हैं एंड जेट, जेट सी जो कि यहाँ पे बोलते हैं, सॉरी जेट स्की, जेट स्की होता है तो वो चल रहे हैं और यहाँ पे बोट्स भी चल रहा है। काफ़ी मतलब इस टाइम एंड ऑफ डे के दिन और भी ज़्यादा चलता है क्योंकि फ्राइडे का डे था तो लोग काफ़ी एंजॉय करते हैं फ्राइडे के डे में, तो इसलिए इस तरह से ये बोट चल रहे हैं एंड काफ़ी लोग एंजॉय कर रहे थे। मैं ऐसे से पूछ रही हूँ तुम्हें कैसा लग रहा है ये Park में, तो ऐसा बोली बहुत मज़ा आ रहा है मम्मा और काफ़ी अच्छा लग रहा है। बहुत सारे बच्चे थे जो काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं और देखिए आयशा को लॉलीपॉप चिप्स सब कुछ लेकर वो काफ़ी एंजॉय कर रही है और चल चल के देख रही है। और जैसे ये Park आया आयशा मुझे चिप्स देखकर भागी एक दो तीन कि मैं जा रही हूँ, सबसे पहले मैं खेलूँगी, तो वो चली गई खेलने के लिए Park में और काफ़ी वो हैप्पी हो जाती है। तो स्पेशली मैं बच्चों लोगों के लिए ही आई थी कि वो लोग थोड़ा एंजॉय कर लेंगे तो अच्छा लगेगा ना, क्योंकि यहाँ का जो लाइफ स्टाइल है तो वीकेंड में कम से कम बच्चों लोगों को ले जाना पड़ता है प्ले एरिया चाहे जहाँ थोड़ा कुछ आउटसाइड उन लोगों को घुमाने के लिए, तो थोड़ा वेदर भी अच्छा था तो उन लोगों को अच्छा लगेगा, तो इसलिए। तो ये देखिए आयशा कहाँ पे चढ़ के बैठ गई है और काफ़ी वो एंजॉय कर रही थी। बहुत सारे ये खेलने के लिए थे जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। और देखिए नादरा का, नादरा को भी मैंने बोला कि तुम भी खेलो, तो बच्चे काफ़ी एंजॉय किए हैं इस Park में और मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा था ये लोगों को देखकर। अभी वेदर बहुत अच्छा होने वाला है और भी अच्छा होगा क्योंकि विंटर का सीज़न आ रहा है। और ये जो वेदर था ना आ, समर सीज़न वाला, तो उसमें बहुत मुश्किल होता है बच्चे को खेलना प्ले एरिया में। जैसे कि बच्चे अगर खेल रहे हैं तो वो ज़्यादा देर तक नहीं खेल पाएंगे क्योंकि यहाँ का वेदर काफ़ी गर्म होता है ना गल्फ़ कंट्री का, तो इसलिए। और ये जो वेदर है इसमें बच्चे काफ़ी एंजॉय करेंगे, काफ़ी मतलब जैसे कि बच्चे ज़्यादा आएंगे Park में और खेलेंगे, एंजॉय करेंगे। एंड इसके बाद मैं चिप्स का मज़ा लेने लगी खाकर और बच्चे खेल रहे थे तो मैं बस इधर बैठकर देख रही थी, मज़ा आ रहा था बच्चे लोगों को देखकर। और ये देखिए जेस जेट स्की जो होता है वो चल रहा है इधर। और यहाँ पे देखिए इवनिंग का टाइम हो गया और हम लोग वापस निकलने लगे। और इस कुछ इस तरह से यहाँ पे डेकोरेशन था Park में और कुछ फ्री वाला भी था और ये प्ले एरिया में खेलने के लिए बच्चे लोगों को, और कुछ पेमेंट वाला भी था, तो जिसको जैसा खेलना हो वैसा खेल सकते हैं। बाकी ये देखिए आ, कुछ मैंने इधर का वीडियो बना लिया था जेट स्की का कि किस तरह से ये लोग चला रहे हैं बोट, जेट स्की जो भी है। काफ़ी ये लोग एंजॉय करते हैं फ्राइडे के डे में। और बहुत से लोगों का प्राइवेट ये जेट स्की होता है जो कि आकर अपना काफ़ी ये फ़न करते हैं, एंजॉय करते हैं अपना जेट स्की चलाकर। और काफ़ी अच्छे से ये लोग आ, मतलब ये चलाते हैं, बहुत अच्छा लगता है ये लोगों को देखकर। तो मैं सोची क्यों ना इन लोगों का भी वीडियो बना लें किस तरह से ये लोग एंजॉय कर रहे हैं ये See में।
और इसके बाद बच्चों लोगों का ट्यूशन का ये टाइम हो चुका था, वो लोग ऑनलाइन ट्यूशन करते हैं ना, तो इसलिए मैं फिर टाइम से पहले निकल पड़ी यहाँ से वापस घर के लिए, क्योंकि अभी बच्चों लोगों का एग्ज़ाम आने वाला है, तो इसलिए वो लोगों का टाइम पर जाना ज़रूरी है ट्यूशन पढ़ने के लिए। अदरवाइज़ उन लोगों का फ्राइडे का डे ऑफ रहता है ट्यूशन का, बट अभी वो लोग पढ़ रहे हैं क्योंकि इन लोग का एग्ज़ाम आने वाला है वन वीक के बाद, तो इसलिए मैं वापस जा रही हूँ। तो ये था छोटा सा आ, ये Bahrain park का वीडियो एंड कुछ ऐसा व्यू था Bahrain park का व्यू See view के साथ। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो का एंड मैं यहीं पर करती हूँ। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी वीडियो के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज़।